आज मैं आपको तोरही को तोड़ने की साइज और उम्र के वारे में बताना चाहे रहा हूँ जो ये सामने तोरही लगी हुई है ये अभी छोटी है वो ये दो दिन बाद बढ़िया प्रकार की तोरही है तोड़नलायक हो जाएगी अब इसके अपन आगे चलते हैं थोड़ी स लिनियर है इसे वह देखिए ये उसी का प्लांट लगा है तोरही का और इसके साथ साथ ये देखिए ये लगी है एक बड़े साइज की तोरही हो गई है काफी बड़ी हो गई और एक खाने लायक है अभी इस पड़िया और इसको थोड़ा जान बूच के थोड़ा बड़ा किया गया है, क्योंकि यह कि अकेली के तोजिब सब्जी बनने के लिए, तो इसकी साइच को बढाए गया है, ताकि इसमें बरी डालके और आलू डालके, हम परिवार के चार लोगों के लिए एक टाइम के लिए हो सके और यदि ही को अपन दो दिन और रोक दें तो फिर ये किसी काम की नहीं रहेगी तो इसको अपन ने जान बूचके बड़ा किया हुआ है तो इस तरह से आप भी है जो इसको है जो तोड़ने की इस्थिति देख सकते हैं और इस कि इसको देख दो दिन पहले तोड़ते तो बड़ी ये बेचने लायक रहती जो बाजार में जो अट्रैक्टिव है सबजी की साइज होती है वो रहती है तो जी हमने इसको थोड़ा बड़ा किया हुआ है और इसको भी हम तोड़ेंगे और आज है इसको सबजी बनेगी इस मैं डाक्टर बीपी सुत्रकार सायक सिंचलाकरसी छतरपोर यह रोज रोज में बीडियों इसलिए डालता है कि आप आकरसित हो और इसके तरप आपका रुजहान बड़े यह मेरा एक उद्देश है और यह अच्छी चीज है कि इसको आप भी यूज करें अपनाएं और अपन आपको इसमे ठालें क्योंकि आज की आवसकता है समय की आवसकता है धर्नवाद